वैसे तो मेरी हस्बेंड को मीठा घाना बिल्कुल पसंद नहीं है, फिर भी मैंने आज अपनी पसंद का दलिया बना दिया, कभी-कभी खुद की पसंद की चीज़े भी करनी जहिए, फ्रेंड्स, क्या कहते हो, तो इंजोई गर्मा-गर्म और हेल्दी दलिया तो चले करते हैं, दलिया बनाना शुरू, उसके लिए मैंने लिया है आदा कटोरी दलिया, और दलिये को दो लिया, साथ ही लिये है, छे-साथ काजू बदाम, उनको भी काटके, छोटे-छोटे टुकडो में कर दिया है, अब गैस पर रखते है, कुकर, कुकर गर्म होने देत अब इसको अच्छे से भूनेंगे, हमारे ट्राइफ्रोर्स भून चुके, अब हम इसमें डालेंगे दलिया, दलिये को भी थोड़ी देर के लिए, ऐसी ही हम दिमी आज पर भूनते रहेंगे, जब तक वो सुनहरा ना हो जाए, तो दलिया भून चुका, साथ ही डालेंगे हम इसमें इलाइची कूट के, इलाइची हमने डाल दी है, और अब इसको भी थोड़ा सा हम दलिये के साथ फ्राइ करेगे, साथ ही डालेंगे एक गिलास दोध, सौरी, पानी, अब डालेंगे दोध, थोड़ा सा और डालूँगी, मैं इसमें दोध, तब तक इसको हिला के धकन दे देए तो हमने कुकर को धकन لगा दिया है पकने देते हैं 12 वीसल आने तक अब धकन उतार के देखते हैं हमारे दलिये के क्या हाल चाल है हमारा दलिया बहुत ही अच्छे से पप चुका है अब हम इसमें डाले गे चीनी हम इसमें डालेंगे दो चम्मच चीनी इसको अच्छे से मिलाएंगे बस हमारा हेल्दी कर्मक गरम तलिया परितर के याख है